सो IBUL HOUSING का आप चार्ट देखोगे तो जो प्रीवियस रिकमेंडेशंस या जो भी मैंने बताया था कि 200 रुपीज़ के नीचे ये स्टॉक जैसे ही गिरेगा इसके अंदर बहुत ही सॉलिड गिरावट आएगी और ऐसा ही कुछ यहाँ पर हमें देखने को मिला हुआ है, राइट। अब यहाँ पर बड़ी टाइम फ्रेम का चार्ट का स्ट्रक्चर देखते हैं तो हमें क्लियरली समझ में आ रहा है कि ये स्टॉक्स ने कोई रिटर्न बना के दिया ही नहीं है। और ये स्टॉक्स एक बार देख लो कि 1400 के आसपास हुआ करता था और अभी स्टॉक चल रहा है एक सौ दस रुपये के आसपास। सो, चार्ट तो बेकार ही है, कोई डाउट नहीं है इसमें, ठीक है। सो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव अगर मौका ढूंढना है हमें तो क्या ढूंढ सकते हैं, बट यहाँ पर भी जिस तरह के चार्ट के स्ट्रक्चर में देख रहा हूँ, जैसे ही 109 रुपीज़ के नीचे सस्टेन करना चालू करेगा हमें लोअर लेवल इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। 109 is my confirmation level, उसके नीचे जैसे ही स्टॉक जाएगा हमें लोअर लेवल देखने को मिलेगा। सो लोअर साइड्स की अगर मैं टारगेट की बात करता हूं तो इमीडिएट टारगेट मेरा 102, 103 रुपीज़ के आसपास का मुझे देखने को मिल रहा है, ठीक है। और वहां पर भी अगर सस्टेन नहीं किया तो फिर अल्टीमेटली स्टॉक्स अगेन 95, 92, 93 रुपीज़ के आसपास हमें वापस से देखने को मिल सकता है। सो IBUL HOUSING के अंदर लॉन्ग पोजीशन बनाने की मैं आपको एडवाइस नहीं देता हूँ। ये स्टॉक के अंदर रिकवरी कब आएगी ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जब ये स्टॉक्स 115, 116 रुपीज़ के ऊपर सस्टेन करना चालू करता है उसके बाद ही रिकवरी आएगी, क्योंकि उस लेवल के आसपास से एक बार सेलिंग आ चुका है, जहां पर भी सेलिंग ये बना हुआ था वहां से एक बार सेलिंग आ चुका है। तो वापस से अगर ये स्टॉक्स हायर लेवल दिखाया तो वहां से ऊपर साइड जाने के चांसेस है। बट लॉन्ग पोजीशन बनानी है तो कंफर्मेशन लेवल के ऊपर ही मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूँ, 115, 116 के ऊपर निकलता है उसके बाद ही। और यहाँ पर जो शॉर्ट पोजीशन बनाने की एडवाइस मैं दे रहा हूँ उस टाइम पे आपको क्लोजिंग बेसिस के ऊपर स्टॉप लॉस जो मेंटेन करना पड़ेगा वो है वन वन एंड फोर रुपीज़ का। सो <clears throat> पाँच रुपये का रिस्क किसी को भी लेना है IBUL HOUSING के IBUL HOUSING के अंदर तो आप ज़रूर से ले सकते हो, ठीक है। तो जिस तरह से बताया है उस तरह से दोनों साइड्स पे हमें ट्रेडिंग करने के मौके मिलेंगे और ये स्टॉक्स हमारे रडार से छूटने वाला नहीं है।
मैं स्ट्रांगली रिकमेंडेशंस दे रहा हूं कि ये स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, इतना डिस्काउंट मिल रहा है तो इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, ठीक है। ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव काम करना है तभी आप काम कर सकते हो।